Audio Jungle. Audio Jungle.
अस्सलाम वालेकुम। जी लास्ट टाइम हम लोगों ने जो अपना डिस्कस किया था टॉपिक वो हमारे पास मुस्लिम साइंटिस्ट था। इससे पहले हम लोगों ने जो कैरियर Biology के हवाले से देखा था, तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक हमारा जो है वो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो उसको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली नई वीडियो से जो अपडेट मिलती रहे। इसी के साथ हम अपने जो है नेक्स्ट लेक्चर्स को कंटिन्यू करते हैं। आज के लिए हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है जी, that is the levels of organization. Levels of organization में हम बात करते हैं सबसे पहले कि Levels of Organization से मुराद ये है कि यहाँ पर जो है वो किस तरह से एक सेल जो है वो किस तरह से डेवलप होता है, वो उसके अंदर किस तरह से उसमें तरमीम की गई है, क्या उसमें चेंजिंग आती गई कि एक मुकम्मल जो है एक इंडिविजुअल हमारे पास बन गया। इसको अगर हम देखें सबसे पहला हमारा जो लेवल्स में आता है वो that is the sub atomic and atomic level आता है। Sub atomic and atomic level में बात करें कहते हैं सभी के मैटर्स जितने भी हैं, आप लोग केमिस्ट्री में मैटर्स के बारे में पढ़ा कि मैटर जो है एनीथिंग that occupy space, जो जगह घेरती हो एंड हैज मैस, उसका कुछ ना कुछ जो है मैस ज़रूर उसको हम जो है वो मैटर का नाम देते हैं। अब तमाम के तमाम मैटर जो हैं वो एलिमेंट से मिलकर बने हैं और हर एलिमेंट जो है वो एक ही तरह के एटम्स मिलकर बना हुआ है और ये एटम्स जो हैं ये that is actually made of sub atomic particles. और ये एटम से भी, एटम को हम अगर वैसे इसका वर्ड्स के लिहाज से देखें तो उसमें कहते हैं जी एटम ये जो है एक ए टम से है, जबकि ए का मतलब जो है नॉट और टम का मतलब है कट करना। तो इसमें कहते हैं that is invisible, ये हमें जो है वो आम आंख से ना देखा जा सके, एटम एक इतना छोटा पार्टिकल है, जबकि जो एटम है इसका सब एटॉमिक पार्टिकल जो है वो हमारे पास इससे भी छोटा हिस्सा होता है। इस वजह से हम बात करें तो एटम के जो मोस्ट स्टेबल पार्टिकल्स हैं उसमें हम लोग इलेक्ट्रॉन्स की बात करते हैं, प्रोटॉन्स की बात करते हैं और न्यूट्रॉन्स की बात करते हैं। कुदरत में 92 एलिमेंट्स पाए जाते हैं जिनमें से 16 एलिमेंट्स को बायो एलिमेंट्स का नाम दिया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो पंजाब बोर्ड के हवाले से है ये वाला कि जी पंजाब बोर्ड में अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि जी डिफाइन बायो एलिमेंट्स। तो इसमें आप लोग जो है ये कहते हैं out of 92 kinds of elements they occur in nature 16 elements are called bio elements. अब ये बायो एलिमेंट्स से मुराद ये है कि जी आपके वो 16 एलिमेंट्स जो इंसान की वजूद का बायस बने हुए हैं, यानी कि जो उसकी तख्लीक के साथ उसकी बॉडी के अंदर जो अपनी पार्टिसिपेशन है उसके कंस्टिट्यूएंट्स बने हैं। अब ये जो है these take in making the body mass of living organism, कि ये जो है उस जिंदा जानदार की बॉडी के मैस बनाने में मदद देते हैं। अब अगर हम इसकी इन्हीं जो 16 है उसकी डिस्क्रिप्शन देखिए कौन कौन से हैं, तो उसमें पहले छः जो हैं वो हमारा 99% टोटल मास, यानी कि तकरीबन तकरीबन जो है वो अगर 100 में से बात की जाए टोटल लिविंग ऑर्गेनिज्म के बॉडी मास के हवाले से, तो 99% जो है वो आपकी ये मेजर सिक्स एलिमेंट्स बनाते हैं। इसमें हमारे पास ऑक्सीजन आ जाता है, कार्बन आ जाता है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, कैल्शियम और फास्फोरस आ जाता है। ये मेजर हमारे पास 99% बॉडी मास बनाने वाले ये जो है एलिमेंट्स हैं। बाकी ये जो अदर टेन है ये इसमें हमारे पास जो है वो पोटेशियम आ जाता है, सल्फर आ जाता है, क्लोरीन आ जाता है, सोडियम आ जाता है, मैग्नीशियम है, आयरन है, कॉपर है, मैग्नीज है, जिंक है और आयोडीन है। ये सारा के सारा कुल मिला के ये टेन जो हैं, ये टेन तकरीबन one percent of the total mass of living organism बनाते हैं जी। तो ये हमारे पास जो है वो टेन बनाते हैं। इसमें अगर हम वन परसेंट बनाते हैं, अगर हम इसमें देखें तो आपके पास जो है वो ऑक्सीजन की जितनी भी परसेंटेज यहाँ पर आपको दी गई है, ये सारी की सारी आपने जो है वो एम सी क्यूज़ के लिए याद रखनी है। वैसे भी आपको पता होना चाहिए कि हमारी बॉडी में कितने परसेंट जो है वो ऑक्सीजन है, कार्बन कितने परसेंट है, इसके अलावा से हाइड्रोजन कितने परसेंट है, नाइट्रोजन कितने परसेंट है, कैल्शियम कितने परसेंट है, ये सभी चीज़ें इसका आपको जो है वो इल्म होना चाहिए। नेक्स्ट इसके बाद हम बात करते हैं जी मॉलिक्यूलर लेवल की बात की जाती है। तो मॉलिक्यूलर लेवल में कहते हैं जी बायो एलिमेंट्स जो है ये आइसोलेटेड फॉर्म में जो है वो नहीं पाया जाता है, बल्कि जो है एक दूसरे के साथ आयनिक बॉन्ड या कोवेलेंट बॉन्ड की सूरत में जो है पाए जाते हैं। कि के साथ जो है वो आयनिक बॉन्ड आप लोग केमिस्ट्री के में जो है इसको मजीद डिटेल से पढ़ा होगा। आयनिक बॉन्ड ऐसा बॉन्ड जिसके ऊपर जो वो आयंस की वजह से बने और कोवेलेंट बॉन्ड जो म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से है, तो इसमें इस चीज़ को देखा जाता है। कहते हैं जो स्टेबल पार्टिकल जो है जो इन बॉन्डिंग की वजह से बने उसको हम नाम देते हैं मॉलिक्यूल का या बायो मॉलिक्यूल का नाम दिया जाता है। इसके अलावा अगर हम इसकी टाइप्स की बात करें तो हमारे पास जो है इसकी दो टाइप्स आती हैं, first of all micro and second is the macro. दोनों लफ्जों में जो है वो वर्डिंग का थोड़ा सा चेंजिंग है, मसला है, इसे जो है वो आपने अच्छे से याद रखना है। माइक्रो मॉलिक्यूल्स, माइक्रो में लफ्ज हमने जो पहला लेक्चर में माइक्रो बायोलॉजी हमने पढ़ा था, उसमें जो हमने बात की माइक्रो, तो हम इसका मतलब है micro means small and macro means large या हाई या मैक्सिमम, इस तरह से इसको जो है वो ज़्यादा की तरफ लेकर जाते हैं, जबकि माइक्रो को जो हम छोटे में यूज़ करते हैं। तो माइक्रो मॉलिक्यूल्स कि अगर हम डेफिनेशन की तरफ जाएं तो कहते हैं micro molecules are those molecules which have the lower molecular weight. ऐसे मॉलिक्यूल्स का मॉलिक्यूलर वेट जो है वो कम होता है। मसलन इसमें हमारे पास जो ग्लूकोज की बात कर लीजिए, वाटर की बात कर लीजिए, मॉलिक्यूलर वेट जो है वो कम होता है। सेकंड हमारे पास आती थी टाइप्स जी मैक्रो मॉलिक्यूल। तो मैक्रो में ये word macro, macro mean high, large, maximum भी इसी कैटेगरी में ही इंक्लूड होता है। तो इसमें दैट मॉलिक्यूल्स।
Which have high molecular weight, ऐसे मालिक्यूल जिनका मालिकुलर वेट जब वो ज़्यादा होता है उन्हें हम मैक्रो मालिक्यूल्स का नाम देते हैं। तो इसमें हमारे पास एग्जांपल आती है, स्टार्च की आ जाती है, प्रोटीन्स की आ जाती है, लिपिड्स की आ जाती है, ये सभी जो है वो मैक्रो मालिक्यूल्स की एग्जांपल्स हैं। ये आपने जो है वो डेफिनेशन के साथ साथ एमसीक्यूज के तौर पर भी इसे याद रखना है। ऑर्गेनेलिस, ऑर्गेनेलिस में हम बात करें तो कहते हैं जी ऑर्गेनेलिस यही बायोमालिक्यूल्स जो हैं इनमें जो मैक्रो मालिक्यूल्स और माइक्रो मालिक्यूल्स दोनों जो हैं ये ख़ास तरतीब से ख़ुद को अरेंज करते हैं और एक ऑर्गेनेली बना देते हैं। इस ऑर्गेनेली में हम बात करें तो ये जितनी भी ऑर्गेनेलीज पाई जाती हैं, चाहे वो एनिमल्स में हैं चाहे वो प्लांट्स में, जिनमें भी हैं, वो तमाम के तमाम ऑर्गेनेली जो हैं अपना ख़ास काम करती हैं। These are specialize for special function, they are not performing the other functions. ये दूसरों के काम कभी भी परफॉर्म नहीं करती। इसमें कुछ हमारे पास एग्जांपल्स हैं, हम उसको भी देखेंगे। एक हमारे पास एग्जांपल माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये that is specialize for cellular respiration. आप इसे मजीद जो है वो chapter number four cell biology का जो है उसमें मजीद डिटेल से आप इसे पढ़ेंगे। इसके साथ साथ जो हम बात करें ये इसके जो है वो पावर हाउस ऑफ सेल का नाम भी दिया जाता है। अब यही माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये पावर हाउस ऑफ सेल यानी कि यहाँ पर एटीपी प्रोड्यूस होती है और इसको हम बजाते खुद ऐसा कभी भी नहीं, हम तसव्वुर में कभी ये कह ही नहीं सकते कि माइटोकॉन्ड्रिया का जो काम है वो प्रोटीन्स को तैयार करना है, ऐसा नहीं है। राइबोसोम्स का काम जो है प्रोटीन को तैयार करना है। इसी तरह कंट्रोल हाउस ऑफ सेल जो है वो न्यूक्लियस है। मुख्तलिफ ऑर्गेनेलीज जो है वो मुख्तलिफ फंक्शंस प्ले करती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं राइबोसोम्स की बात की जाती है। Ribosome are specialize for the protein synthesis. तो इसे दूसरे अल्फाज में एक एमसीक्यूज जो है वो बना होता है जी राइबोसोम के हवाले से। These are the ribosomes are the protein factory के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो ये आपकी बुक में इसे मे भी जो है वो प्रोटीन फैक्ट्री के नाम से इसे जो है वो टर्म दी गई हो। नेक्स्ट हमारे पास जो है इसकी जो है प्रोटीन फैक्ट्री भी इसे कहा जाता है। इसके साथ साथ जो है हम बात करते हैं न्यूक्लियस के हवाले से। Nucleus that is the control house of cell. तमाम की तमाम जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं सेल के हवाले से, उसकी फंक्शन के हवाले से, वो सारी की सारी न्यूक्लियस का परफॉर्म कर रहा होता है। सेल की हम बात करते हैं तो सेल में कहता है जी ऑर्गेनेलीज आर एक्चुअली जितनी भी हमने पीछे ऑर्गेनेलीज पढ़ा वो सारी की सारी जो है सब सेलुलर स्ट्रक्चर है, मतलब सेल के हिस्से में सब सेलुलर स्ट्रक्चर है। व्हेन दे असेंबल टुगेदर, जब ये आपस में मिलते हैं तो एक सेल बना देते हैं। जैसे हमने पीछे पढ़ा जी आपके पास मैक्रो माइक्रो मालिक्यूल्स यानी कि बायो एलिमेंट्स मिलते हैं, वो मालिक्यूल्स बनाते हैं, बायो मालिक्यूल्स बनाते हैं, फिर बायो मालिक्यूल्स हैं वो मिल रहे होते हैं वो ऑर्गेनेलीज बना देते हैं, और यही ऑर्गेनेलीज जो हैं ये मिलती हैं वो ये सारे बना देती हैं। इसमें आपका जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है वो ये दिए जाते हैं जी structural and the functional unit of life that is the cell. ये हमारे पास सेल जो है that is the structural and the function unit of life, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, ये आपने याद रखनी है। इसके साथ नेक्स्ट हम बात करते हैं टिश्यू लेवल के हवाले से। टिश्यू लेवल में बात करें तो टिश्यू में हम बात करते हैं जितने भी हमारे पास सेल्स हैं सभी के सभी सेल्स, ये मैंने पहले जैसे कहा कि स्टोरी के तौर पे जैसे है वैसे आप इसे याद रखें, बहुत ही इजी ये स्टोरी मैं इसे नाम देता हूँ, बहुत इजी है। कहते हैं जितने मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म इन सब में सेल्स, जैसे हमने पहले पढ़ा कि जी आपके पास ये जो है बायोमोलिक्यूल्स हैं ये मिलते हैं तो ऑर्गेनेल्स बना देते हैं, फिर यही ऑर्गेनेल्स मिलती हैं, सेल जैसे भी आपके सामने बताया सेल बना देते हैं। इसी तरह सेल जो हैं ये सेल मिलते हैं और एक टिश्यू बना देते हैं। कहते हैं जी ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स, एक जैसे सेल्स का ग्रुप जो है जो एक जैसा काम परफॉर्म करें, स्पेसिफिक फंक्शन के लिए ऑर्गेनाइज कर दिया जाता है। और ये ग्रुप की सूरत में अगर काम करते हैं, bundles of cells which perform a specific function that is called tissue. तो हमारे पास टिश्यूज भी इसी कैटेगरी में आते हैं। तो उसमें जो है इसकी मुख्तलिफ टाइप्स की बात करें, एग्जांपल्स की बात करें तो एनिमल्स के केस में हमारे पास जो ब्लड, ये भी कनेक्टिव टिश्यू में है, ये इसकी टाइप है एक टिश्यू में, बोन भी है, फिर एपिथेलियल टिश्यू है, कार्टिलेज है, कनेक्टिव टिश्यू है, मस्कुलर टिश्यू है, मसल टिश्यू है, नर्वस टिश्यू है, एडिपोज टिश्यू, मुख्तलिफ हमारे पास टिश्यूज़ की जो टाइप्स हैं वो हमने डिस्कस किया। इसी तरह नेक्स्ट हम बात करते हैं प्लांट के हवाले से, तो प्लांट में जो है वो एपिडर्मल टिश्यूज़ है, ग्राउंड टिश्यूज़ है, एक्साइलम टिश्यूज़ है, फ्लोएम टिश्यूज़ है। इन सभी टिश्यूज़ का एक अपना अपना रोल है। ये नहीं है कि जी आपके पास जैसे ब्लड की हमने बात की, इसका फंक्शन जो होगा वो बोन देंगी या एपिथेलियल टिश्यू देंगे, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। जो टिश्यूज़ हैं वो अपना ख़ास काम जो है वो परफॉर्म कर रहे होंगे। इसी तरह प्लांट्स में अगर बात करें तो जाइलम जैसे एक आप लोगों ने पिछली प्रीवियस क्लास में भी पढ़ा होगा, xylem tissue the responsible for the conduction of the water from the roots to the aerial part of the plant. ये सभी जो है पानी को ज़मीन से अब्जॉर्ब करते हुए तमाम एरियल प्लांट के जो पार्ट है वहाँ तक ले जाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो जाइलम के पास है। इसी तरह फ्लोएम के हवाले से भी है, ट्रांसलोकेशन ऑफ द फूड के हवाले से हम बात करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट टर्म्स थी जो आप लोगों ने देखी। ये इसी स्टोरी को ही अगर आप देखते रहें तो हम इसे देखेंगे।